हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करने आया हूं। देखो, जैसा कि आपको पता है कि जब हम लोगों ने unacademy Kota offline centre start किया तो बहुत आ, सारे बच्चों ने हमें बहुत प्यार दिया और बहुत सारे बच्चे हमसे कनेक्टेड भी हुए और हमने भी आ, प्यार जताने के लिए हमारे फ़ीस स्ट्रक्चर में बहुत सारे चेंजेस किए, फ़ीस को कम किया और साथ ही काफ़ी सारे डिस्काउंट ऑफर भी दिए। आ, जैसा कि आपको दिख भी रहा होगा, twenty percent of the discount हमने फ्लैट दिया था। लेकिन एक्चुअली देखो, हम लोग क्वालिटी में बिलीव करते हैं ना कि क्वांटिटी में। तो क्योंकि अब बहुत सारे बच्चे हमसे कनेक्टेड हो चुके हैं तो हम चाहते हैं कि हम थोड़ा सा आ, सीटों को रिस्ट्रिक्ट करें। आ, तो इसके लिए हम लोग थोड़ा सा एकेडमिक फ़ीस में थोड़े से चेंजेस ला रहे हैं और उसकी प्रॉपर इंफॉर्मेशन देने के लिए आ, मैं आकाश सर से को बुलाना चाहूँगा, जिससे कि वो आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकें कि क्या चेंजेस आ रहे हैं। हाँ जी Akash sir.
Hello everyone, hello Rohit sir, thank you so much for inviting me in the video. बच्चों देखो, यहाँ पर uh, बात आती है फीस की, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि यार दो बड़े नंबर्स यहाँ लिखे हुए हैं, that is twenty and twenty, ठीक है। तो इन दोनों नंबर्स में एग्जैक्टली क्या सिमिलैरिटी है या क्या uh, मतलब इन दोनों का मेल है, वो मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई ट्वेंटी परसेंट हम डिस्काउंट ऑलरेडी दे रहे थे किसी एक पर्टिकुलर फीस के ऊपर, राइट, जो आप लोगों को ऑलरेडी पता है। बीस तारीख जो यहाँ लिखी हुई है बेटा, बीस जनवरी यानी कि ट्वेंटी ऑफ जनवरी, तो मैं ये बता दूं कि ट्वेंटी ऑफ जनवरी या उसके बाद होने वाले एडमिशंस या रजिस्ट्रेशंस के ऊपर फी जो है थोड़ा सा इंक्रीज होने वाला है, लेकिन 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 ये ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट आपको उस फीस पे भी मिलेगा, but the major difference would be कि फिर वो अमाउंट ज्यादा हो जाएगा और उस पर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा सर।
बिल्कुल बिल्कुल
तो मैं सिर्फ इतना सा कहना चाहता हूं बेटा कि अगर हम डिसाइड कर चुके हैं कि हमें early bird registration कराना है, यानी कि जल्दी से जल्दी हमें रजिस्ट्रेशन कराना है, तो क्यों ना हम कम फीस पे रजिस्ट्रेशन करवा लें, बजाय इसके कि बढ़ी हुई फीस पे सर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट हम लोग लें। साथ ही साथ एक चीज और मैं आप लोगों को बता दूं, यहां साफ शब्दों में लिखा हुआ है no cost EMI plans, right, फिर एक स्टार मार्क भी लगा हुआ है।
no cost
तो ये एग्जैक्टली क्लैरिफाई करता है कि आपकी जो भी फीस रहेगी आफ्टर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट या स्कॉलरशिप जो भी आपको मिलता है उसके बेसिस पर, तो उस पर भी आप नो कॉस्ट ईएमआई जो है प्लान्स एक्टिव कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन दी कंडीशंस, जो भी वो कंडीशंस होंगी आपको काउंसलर बता देगा। सर इसमें सबसे बड़ा जो पॉइंट बच्चों का आता है, जैसे आपने भी बोला कि सर मैं बाहर हूं तो मैं कैसे एनरोल करूं?
बिल्कुल बिल्कुल बहुत क्वेरी ऐसी ऐसी क्वेरीज मेरे पास सर बहुत आती हैं और खासकर जो बच्चे अभी कोटा में नहीं हैं या फिर किन्हीं के छोटे भाई बहन हैं, बच्चे कोटा से चले गए हैं और उनकी क्वेरी आती है कि हम अपने छोटे भाई बहनों को सर आपसे पढ़ाना चाहते हैं, हम चाहते हैं unacademy में एडमिशन ले, तो what is the procedure, और हम सर आ नहीं सकते रजिस्ट्रेशन के लिए, तो ये एक थोड़ा सा एक इश्यू आ जाता है, एक डिस्कनेक्टिविटी आ जाती है।
हाँ हाँ जी हाँ। हाँ।
बस उसी को दूर करने के लिए हम लोग क्या विचार कर रहे हैं वो आप बताइए।
सर इसमें छोटा सा जो बच्चों की हेल्प हमें लगेगी वो ये है कि बच्चों को यहाँ आने की जरूरत नहीं है रजिस्ट्रेशंस के लिए, राइट। क्लासेस शुरू होंगी तो डेफिनेटली बच्चे यहाँ आएंगे।
मतलब वो घर से रजिस्ट्रेशन कर सकता है।
हाँ बिल्कुल कर सकते हैं सर। इसमें एक छोटा सा कैच है, कैच ये है कि बेटा कमेंट बॉक्स के अंदर हमने एक कमेंट पिन किया हुआ है जिसमें एक आपको गूगल फॉर्म का लिंक दिखाई दे रहा होगा, राइट। साथ ही साथ वही लिंक आपको सॉरी, साथ ही साथ वही लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा, तो उस लिंक पे आप क्लिक कीजिए। That will be a Google form जहां पर माइनर चीजें आपसे पूछी हुई है, जैसे आपका नाम हो गया सर, आपका मोबाइल नंबर हो गया, आपके पेरेंट्स का मोबाइल नंबर हो गया, प्लस आप कौन सी स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हैं कि वो एट्थ क्लास है या ट्वेल्थ क्लास है या फिर वो रिपीटर बैच है, आप आईआईटी करना चाहते हैं या नीट करना चाहते हैं या फिर आप ओलंपियाड का को जो कंपटीशन है उसको फाइट करना चाहते हैं, तो ये सारी डिटेल्स आपने वहां देनी है। हमारे जो काउंसलर्स हैं
एक एक क्लैरिटी, मुझे क्लैरिटी चाहिए कि ये जो हम twenty percent of the discount दे रहे हैं what ever the fees, तो ये हर बच्चे के लिए क्या tenth, nine, tenth, eleven, twelfth?
जी जी हाँ सर, ये सारे बच्चों के लिए है।
अच्छा,
Each and every student will be getting 20% discount. मगर बात वही है बेटा कि 20 तारीख को प्राइस हाइक हो जाएगा और उसके ऊपर डिस्काउंट आप लोगों को मिलेगा।
एंड and for offline education.
हाँ, ऑफलाइन एजुकेशन, बिल्कुल सर।
बिल्कुल बिल्कुल
तो आ, मैं बता रहा था आपको कि एक फॉर्म है, वो फॉर्म आप लोगों ने भरना है। हमारे काउंसलर्स या हमारे एग्जीक्यूटिव्स जैसे ही उस फॉर्म को रिसीव करेंगे, उन डिटेल्स को रिसीव करेंगे सर, तो हम लोग क्या करेंगे कि इनको कॉल कर लेंगे और कॉल करने के बाद आप अपनी जो क्वेरीज हैं, जो बेसिक क्वेरीज होती हैं सर, वो सारी क्वेरीज को जो है आप काउंसलर से पूछ सकते हो, उनसे पूछ सकते हो कि भाई क्या प्रोसीजर है, कितना फीस है, क्या क्या चीजें लगेंगी, डीएसटी मैं कैसे दे सकता हूं, कैसे नहीं दे सकता हूं, वो सारी चीजें आप वहां उनसे पूछ सकते हो। But first and foremost you need to fill the form to get in touch with us, है ना, ताकि आप लोगों को क्या है अपने शहर को छोड़ के जल्दी आना भी ना पड़े, आप लोगों का सारा काम हो जाए। फिर जैसे आप लोगों के जो बैच डिटेल्स हैं वो आउट होंगे तो उस टाइम क्लास से कुछ दिन पहले आइए, रूम लीजिए और यहां पर हमारे साथ जो है पढ़ना शुरू कर दीजिए सर।
Uh, देखो बच्चों, मैं एक बस पॉइंट और क्लेरिफाई कर देता हूँ। देखो आपको जो गूगल फॉर्म दिया हुआ है उसको आप फिलअप कर सकते हो। फिलअप करने का तो वैसे भी कोई चार्ज नहीं है, एक बार आप फिलअप कर दो जिससे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाए, जिससे आपको देखो एटलीस्ट ये ना हो कि बाद में पता चले कि यार एडमिशन ही फुल हो गया और हमें एडमिशन ही नहीं मिल रहा, ऐसी सिचुएशन ना है।
जी हाँ, मतलब एटलीस्ट अगर रजिस्ट्रेशन भी नहीं करना चाहते हो तो वो फॉर्म भर करके आप ना एक अपना पोजीशन बना लो कि यार हमें इस हमें हमें ऐसा लगेगा कि यार हमें इस बच्चे से बात करनी है जरूर से, क्योंकि इसने एक पहल की है।
हाँ, फॉर्म फिलअप कर दो, बिल्कुल बिल्कुल। और हम लोग बिल्कुल, और हम लोग खुद आप लोगों से कांटेक्ट कर लेंगे, हमारे काउंसलर्स आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे कि कब से बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, कौन कौन से फैकल्टीज पढ़ाएंगे, करिकुलम कब खत्म होगा, किस तरह से चलेगा, सारे आपके मन में जो जितने भी सवाल है ना, वो सबके जवाब आपको मिल जाएंगे।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, हाँ सवाल है उन सब के जवाब जो है हमारे काउंसलर्स आपको दे देंगे बेटा।
तो जब तक आप सेटिस्फाई नहीं हो जाते तब तक कोई उसमें रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप तो बस एक गूगल फॉर्म फिल कीजिए और उसके बाद आगे काउंसलर खुद आपसे कनेक्ट हो जाएंगे।
बिल्कुल सर। और एक चीज और है बेटा जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, जैसे अभी हम लोग नया सेशन शुरू करने वाले हैं सर, तो मेरा एक छोटा सा सवाल आपसे है कि ऐसे बच्चे जो पहली बार Kota आ रहे हैं या ऐसे बच्चे जो फर्स्ट टाइम अपने घर को छोड़ करके Kota आ रहे हैं सर, तो उनको अपनी प्रिपरेशन जर्नी को कंटिन्यू करने के लिए एक साल या दो साल जितना भी टाइम लगने वाला है, तो उस दौरान फर्स्ट टाइमर्स को क्या करना चाहिए सर, क्या क्या चीजें ख्याल में रखनी चाहिए, क्या क्या चीजें दिमाग में रख के आनी चाहिए और किस तरीके से मेंटली प्रिपेयर्ड होकर आना चाहिए कि मतलब वो जो है अपना गोल अचीव करके वापस जाए, तो उसमें थोड़ा सा एक गाइडेंस सर।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो बच्चों, मैं इसमें एक बात और जोड़ना चाहूंगा, जैसे आकाश सर ने बहुत ही बढ़िया पॉइंट पूछा है, तो इसी में एक पॉइंट मैं अपना भी जोड़ना चाहूंगा। पहला पॉइंट ये आता है कि जब भी हम कोटा आते हैं तो आजकल देखो सर है ना, हर शहर में ना जेई और नीट की प्रिपरेशन हो रही है, वो आप भी जानते हो।
ओके जी बिल्कुल,
तो पहला पेरेंट्स को ये भी लगता है, बच्चे से कई बार बोलते हैं कि अरे बेटा तू अपने शहर में ही कर लेना।
अपने शहर में ही पढ़ा लो। हाँ
तो मैं आपको ये पहला पॉइंट तो ये क्लियर करना चाहता हूं कि कोटा बाकी शहरों से कैसे बेहतर है, क्यों कोटा से ही हर बार बेहतर रिजल्ट्स आते हैं, कोटा ऐसा क्या करता है जो बाकी शहर नहीं कर पाते।
जी, नहीं करते।
वो है कि यहाँ पर जो भी सर टीचिंग होती है ना, वो बहुत ही फोकस्ड है।
हम्म
देखो हर शहर में हो रहा है, लेकिन एक्चुअली क्या है, जब हम बात करते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स की, ऐसे लोगों की जो जिनको 25-25 साल 30-30 साल का एक्सपीरियंस है, दिनों की भाई जेई का लेटेस्ट पैटर्न क्या चल रहा है वो जानते हैं हर एक चीज़ को, बुक ऑथर्स हो गए, बहुत नामी गिरामी।
जी,
आप बिल्कुल सर ऐसे समझो कि उतना ही डिफरेंस है जितना अपने गली मोहल्ले के क्रिकेट एक नॉर्मल स्टेडियम में खेलने में और एक इंटरनेशनल स्टेडियम में खेलने में।
मतलब वो क्रिकेट ग्राउंड और स्टेडियम वाला डिफरेंस आप बताना चाह रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो सेम डिफरेंस है। तो जब आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो ना, तो वो आपको, आपको वो कॉम्पिटिटिव माहौल चाहिए होता है।
मतलब इसमें ये समझो बेटा कि मैं ये नहीं कह रहा कि दोनों क्रिकेट अलग अलग हैं, दोनों क्रिकेट बहुत अच्छे हैं और इनफैक्ट मैं खुद गली क्रिकेट को बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ, छोटे एरियाज में खेलना, क्योंकि उसमें क्या चौके छक्के आप बहुत जल्दी मार लेते हो, आप खुश बहुत ज्यादा हो जाते हो।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल
लेकिन एक्चुअल परफॉर्मेंस एनालिसिस, एक्चुअल आप कहाँ स्टैंड करते हो इतने लाखों बच्चों में, हजारों बच्चों में, वो आपको तब पता चलता है जब आप एक्चुअल स्टेडियम के अंदर जाके खेलते हो, जब आपको 70-90 मीटर्स का छक्का मारना पड़ता है एज कंपेयर टू 10 या 20 मीटर्स का छक्का, तब वहां एक्चुअल आपका स्ट्रेंथ पता चलता है।
बिल्कुल, रियल ग्राउंड में जब आप उतरते हो। हम्म
तो that is why we are enforcing कि आप कोटा आए, है ना, और अगर आने का प्लान कर चुके हैं तो बेटा इस ऑफर को भी अवेल करें, है ना, और कोटा आए, हमारे साथ रहें, हमारी मेंटोरशिप में पढ़ें।
बिल्कुल।
प्लस जो है आपको हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि कोटा आने का फायदा क्या होने वाला है, ठीक है। तो अगर प्लान कर रहे हो कहीं और जाने का तो बेटर है कोटा आ जाओ, है ना। बाकी सर
और एक, एक जैसे सर आपने क्वेश्चन पूछा था कि कोटा में कोई बच्चा अगर फर्स्ट टाइम आ रहा है तो बिल्कुल है ना, तो उसको किन चीजों को ध्यान में रखना चाहिए।
हाँ बिल्कुल जी,
तो देखो अगर आप कोटा आ रहे हो ना, तो आपको बस एक चीज दिमाग में रखनी है, पहला कि मुझे फुली फोकस रहना है, मैं जिस एम को लेके कोटा आ रहा हूं मुझे बस वही काम करना है, ठीक है।
ठीक है, ओके,
गाइडेंस आपको हम देंगे, आपको बस हमारे गाइडेंस को फॉलो करना है।
हाँ, अच्छा,
तो ये सारा गेम जो है ना, वो डिटर्मिनेशन और डिसिप्लिन का है।
हाँ बिल्कुल, आ, इसमें हाँ डेडिकेटेड है।
जो बच्चा डिसिप्लिन्ड है, डिसिप्लिन बिल्कुल डेडिकेटेड है,
तो इस चीज को बेटा मैं अभी देखो हाथों हाथ मैं आपको बता दूं कि ये जो टेक्नोलॉजी है, ये ये जो चीज हम बिलीव करते हैं इस पे, ये है D square, right. D मतलब हो गया आपका डिटर्मिनेशन कितना है, और दूसरे डी का मतलब हो गया आपका डेडिकेशन कितना है, है ना।
डेडिकेशन।
और फिर जितने डी आप लगाना चाहो वो लगा सकते हो, बट पॉइंट यह है कि डिटर्मिनेटेड आपको रहना है कि आपका टारगेट क्या है, आप डेडिकेटेड रहो।
<laughs>
हमारी जो गाइडेंस है वो आप लोगों को डेफिनेटली मिलेगी, है ना। और बहुत बढ़िया बढ़िया टॉप एडुकेटर्स आप लोगों के लिए यहाँ बैठे हैं, आप लोगों को गाइडेंस देने के लिए बैठे हुए हैं यार। तो क्यों ना इस मौके का पूरा पूरा फायदा उठाया जाए और हमारे साथ आके अपनी प्रिपरेशन को जो है एक बढ़िया पोजीशन पे ले जाओ, बढ़िया रैंक लो and get selected in आईआईटी और NEET whatsoever you want to.
बिल्कुल।
तो इसी नोट के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video and do remember twentieth of January is the date जहां पर
तो मैं तो ये बोलूँगा बच्चों, अभी आप वीडियो जब देख रहे हो तभी आप गूगल फॉर्म पे जाओ और अपने रजिस्ट्रेशन कर दो, अदरवाइज आप बाद में भूल जाओगे।
बिल्कुल हाँ, मतलब वो है कि पॉइंट है कि बस First come first serve वाला पॉइंट है बेटा, तो बस वही चीज करते रहिए and see you in the next video.
हाँ, first come first serve. <laughs>
Bye bye everyone.
Okay, bye bye.